हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल All Indian Jobs पे और आज हम आपके लिए लेख आया है CISF और ITPP के समाने हिंदी के टेस्ट चीरीज जैसे कि आप लोग ने कॉमेंट किया था इसी वज़े से हम ये लेके आया है वीडियो आपके लिए इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारा चैनल All Indian Jobs को सब्सक्राइब कर ले साथी बैल आइकन को प्रस कर दें ताकि जब हम अपने न्यू वीडियो अप्लोड करें तो आप उससे नोटिफाइब रहें तो वीडियो अच्छा लगए कि तो उसको लाइक करें शियर करें और च अप्शन C छना हुआ या अप्शन D थोड़ा सा हमारा राइट आंसर है अप्शन A टूटा हुआ हमारा अगला कोश्चन है दूद का धुला होना का आशे है अप्शन A सफाई पसंद होना अप्शन B घमंडी होना अप्शन C गोरा होना या अप्शन D निर्दोश रहना हमा आदेश, option B अर्ध, option C ओट, या option D भाग्य, हमारा right answer है option C, ओट तो friends हमारे अगले questions के लिए निर्देश दिया गया है निमलिखित प्रतेक वर्ग में एक शब्द वर्तनी की दृष्टी से अशुद्ध है, अशुद्ध वर्तनी को चिनहित कीजिए तो हमारा question number 79 में option number A है, प्रतिपादन option B, जेश्ट option C, अक्षर या option D, सुगंद हमारा right answer है, option A, प्रतिपादन अगला question है, हमारा option है, समर्थन B, कवित्री option C, निर्नायक या option D, व्यक्ती हमारा right answer है, option A, समर्थन अगला question है, हमारा एक भाषा और एक भाषा दूश्री भाषा से क्या लेती है option A, अक्षर option B, ध्वनी option C, शब्दावली या option D, इनमें से कोई नहीं हमारा right answer है, option C, शब्दावली तो अगले questions के लिए, फिर से यहाँ पर एक निर्देश दिया गया है निमलिखित प्रतेक शब्द में दिये गया शब्द के समानार्थी शब्द के चयन नीचे दिये गया विकल्पों में से कीजिए तो हमारा शब्द है, परिनिती परिनती और option है option A, अंत option B, परित्रान option C, अशिष्ट या option D, परिने हमारा right answer है, option A, अंत अगला question है, हमारा question जाद्देव option A है, अगनी option B, ठठारी option C, पेट या option D, बुढ़ा हमारा right answer है, option A, अगनी अगला question है, हमारा धनुष option A, सराशन option B, विशिर्वासन option C, कापिक्ष या option D, कोड़न तो हमारा right answer है, option D, कोड़न तो अगले questions में हमें कुछ options दिए गए हैं, उसमें परिवाची शब्द को चाटना है हमारा पहला शब्द है, व्योम जिसके options है, option A अकाश, option B किरन, option C अगनी, या option D, ब्रहा हमारा right answer है, option A अकाश तो हमारा अगला शब्द है, कानन option A, मधुकर option B, पुष्प, option C, वहिप या option D, वन हमारा right answer है, option D, वन अगला question है, हमारा दास option A, पादप option B, तात option C, ब्रित या option D, श्रमिक, हमारा right answer है, option C, व्रित्य तो friends, हमारे अगले question के लिए निर्देश दिया गया है, दिये गए प्रतेक वाक्य में, रिक्त स्थान की पूर्ती, उसी वाक्य में काले मोटे छपे शब्द के उप्युक्त विलोम शब्द द्वारा की जानी है इसके लिए चार-चार विकल्प प्रस्तावित है उचित विकल्प का चैन कीजिए तो हमारा question है, कोमल शब्द सुनकर सांत्वाना मिलती है, ना की, डैश शब्द, option A, पुरुष परुष, option B रिदू, option C, कठिं या option D, निस्थूर हमारा right answer है, option A परुष तो हमारा अगला question है, वह शास्त्रों का भले ही डैश हो, पर लोकाचार में सर्वता अनभिग्य है option A, अग्य option B, कृतग्य option C, शास्त्रग्य option D, अभिग्य हमारा right answer है, option D, अभिग्य अगला question है, मैं स्वयम डैश, तो क्या सकारन, पत्र भी कम ही लिखता हूँ option A, निराकरन option B, अकारन option C, डारुन या option D, निवारन हमारा right answer है, option B, अकारन अगला question है, हमारा विज्यान के डैश और नकारात्मक, दोनों पहलू आज हमारे सामने हैं option A, संसकारात्मक option B, विकारात्मक option C, संकारात्मक या option D, गुनात्मक हमारा right answer है, option A, संसकारात्मक हमारे अगले questions के लिए फिर से यहाँ पे एक निर्देश दिया गया है, निमलिखित प्रते काव्यान्ष का सही अर्थ के लिए शही लोकोक्ती का चैन नीशे दिये गए विकल्पों में से कीजिए हमारा पहला question है, विपदा सब पर आती है option A, चांद को भी ग्रहन लगता है option B, इतदाय इश्क है, रोता है क्या आगे आगे देखिए, होता है क्या option C, एक तवे की रोटी, क्या छोटी, क्या मोटी option D, आसमान से गीरा खजूर में अटका, हमारा right answer है, option A, चांद को भी ग्रहन लगता है अगला question है, केवल दिखावे से नाम नहीं मिलता, option A, जोग जगुत वजानी, कपड़े रंग भय बिरागी, option B, खेत खाए गदहा मरा जाए जुलहा, option C, आप मेरे बिना स्वर्ण नहीं मिलता, या option D, कहने से कुमार गधे पे नहीं चड़ता, हमारा right answer है, option A, जोग जुगत वजानी, कपड़े रंग भय बिरागी तो हमारा अगला question है विनाश करने वाले का विनाश निश्चित है, option option A, नंग पड़े, मैदान में चोर बलाईया लेई option B, पराधीन सपने हूँ सुखनाही, option C, बकरे की मा कब तक खेर मनाएगी, या option D चोर की दाढ़ी में तिन का हमारा right answer है, option C, बकरे की मा कब तक खेर मनाएगी तो अगले question के लिए यहाँ पे prisoner देश दिया गया है, प्रतेक प्रश्ण में एक लोकुक्ती या मुहावरा दिया गया है, प्रतेक के अर्थ रूप, चार विकल्प दिये गये हैं, सही विकल्प का चायन कीजिए, तो हमारा पहला question है, उट रे उट तेरी कौन सी कलसी थी, option A, प्रतेक काम बिगार देने वाला, option B, धूर्थ विक्ती, option C, जिसमें दोश ही दोश हो, या option D, जो हर एक को धोका दे, हमारा right answer है, option C, जिसमें दोश ही दोश हो, अगला question है हमारा, किसियानी बिल्ली, खंबा नोचे, option A, जो क्रोध में पागल हो जाए, option B, शक्तिशाली पर वस्न चलने पर दूर्बल पर क्रोध करना, option C, जो सर्वता निकम्मा हो, या option D, काम बिगर जाने पर सब पर गुस्सा करने वाला, हमारा right answer है, option B, शक्तिशाली पर वस्न चलने पर दूर्बल पर क्रोध करना, तो हमारा अगला question है, गोदान के रचैता कौन है, option A, तुलसीदास, option B, प्रेमचंद, option C, अमरितलाल नागर, या option D, अग्ये, हमारा right answer है, option B, प्रेमचंद, तो हमारे अगले questions में आपे फिर से निर्देश दिया गया है, निमलिखित प्रतेक शब्द के लिए उसके नीचे दिये गए विकल्पों में से उप्युक्त समास का चैन कीजिए, तो हमारा पहला शब्द है, बेलाग, option A, द्वन्द, option B, कर्मधार, option C, अव्याई भाव, या option B, ततपुरुष, हमारा right answer है, option C, अव्याई भाव समास, अगला word है हमारा प्रत्यक्षि, option A, अव्याई भाव समास, option B, ततपुरुष समास, option C, कर्मधार, या option D, द्वन्द, समास, हमारा right answer है, option A, अव्याई भाव समास, तो हमारा आज का last question है friends पंकज, option A द्वंद्व समाज, option B द्विगु समाज, option C कर्मधारे समाज, या option D, बहुवरिही समाज हमारा right answer है option D बहुवरिही समाज तो इसलिके साथ friends आज हमारा आज का वीडियो खतम होता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे like करें, share करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले और comment section में ये भी लिखके बताएं कि आपको कितने questions के जवाब पहले से ही आते हैं इसके साथ आज का वीडियो खतम करते हैं धन्यवाद